हेलो दोस्तों, नमस्कार। Stock market classes इस चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया है जरूर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक टाइमली मिलता रहेगा। तो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। यहाँ पे बहुत सारे लोगों की रिक्वेस्ट यहाँ पे आ रही थी किस टॉपिक से रिलेटेड। तो दोस्तों आप सभी लोगों को पता है कि स्टॉक मार्केट में अगर हम लोग यहाँ पे आते हैं तो रिजल्ट यहाँ पे हम लोगों को देखने को मिल जाते हैं। अलग-अलग टाइप के यहाँ पे क्वार्टरली रिजल्ट रहते हैं, जैसे कि quarter one, quarter two, quarter three and quarter four के रिजल्ट देखने को मिल जाते हैं। एंड फिलहाल की अगर हम लोग बात करें तो क्वार्टर टू के रिजल्ट का सीजन यहाँ पे स्टार्ट हो चुका है। तो इससे रिलेटेड कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन बिल्कुल बिगनर्स के लिए कि यहाँ पे कैसे क्वार्टर टू के नंबर्स है आप लोगों को पता चलेगा, कौन से साइट के ऊपर आप लोगों ने पूरी लिस्ट देखनी है, आपके पोर्टफोलियो में वो कौन से स्टॉक्स है एंड इससे रिलेटेड आपको वो डेट कब पता चलेगी, उससे रिलेटेड अगर देखा गया तो क्या शॉर्टकट है। एंड उसी के साथ साथ कंपनी के जब कोई भी कोई किसी कंपनी के नंबर्स आते हैं तो बहुत सारे PDF अपलोड होते हैं, तो हमें कैसे पता चलेगा कि कौन से इसमें नंबर्स लिखे हुए, रिजल्ट लिखे हुए, तो इससे रिलेटेड कुछ शॉर्टकट्स रहते हैं। मतलब इस टेक्निक का इस्तेमाल करके आप इन चीज़ों को आसान तरीके से डाउनलोड करके इन चीज़ों को अच्छी तरीके से पढ़ सकते हो। तो अभी वो मैं बिल्कुल आप लोगों को लाइव यहाँ पे प्रैक्टिकल करके यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे एक काम कर लेते हैं, यहाँ पे कि गूगल ओपन कर लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं, देखिए मैं स्क्रीन यहाँ पे मैंने ओपन कर ली गूगल से रिलेटेड, ये बहुत सारे टैब्स यहाँ पे बाय डिफॉल्ट यहाँ पे ओपन हो जाते हैं। सो गूगल में आप लोगों को यहाँ पे सर्च बार रहता है, उसमें एक चीज़ टाइप करनी है, वो है BSE, then उसके बाद रिजल्ट एंड उसके बाद एक और चीज़ लिखनी है calendar, BSE result calendar. ये तीन शब्द आप लोगों ने यहाँ पे लिखने हैं। मैं थोड़ा सा टाइप कर लेता हूँ यहाँ पे BSE, then result में लिख लेता हूँ result calendar. ये मैं थोड़ा टाइप करने के लिए टाइम लगेगा, कोई बात नहीं, कैलेंडर। सो जैसे ही यहाँ पे मैं लिख लूँगा तो यहाँ पे मैं एंटर कर लेता हूँ BSE result calendar. तो ये देखिए इस प्रकार के आप लोगों को ऑप्शन मिलेंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे W W W dot B S E India dot com करके, सो result calendar करके आप लोगों को यहाँ पे मिल जाएगा BSE से रिलेटेड। तो इसके ऊपर क्लिक करना है। तो देखिए जैसे यहाँ पे मैंने क्लिक कर लिया तो आप लोगों के सामने यहाँ पे एक BSE की ही साइट में यहाँ पे रिजल्ट वाला सेक्शन डायरेक्टली ओपन हो जाएगा। सो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये देखिए रिजल्ट वाला, एंड यहाँ पे क्या लिखा हुआ है देखो कि आने वाले रिजल्ट यहाँ पे क्या है, इससे रिलेटेड पूरा चिट्ठा आप लोगों को मिल जाएगा। जैसे कि अगर आप देख सकते हैं ये देखिए पूरी लिस्ट यहाँ पे आज 12 तारीख की बात हो रही है, तो देखिए 12 तारीख में अभी कौन-कौन से कंपनीज के नंबर आने वाले बाकी है तो उसकी लिस्ट लिखी हुई जाती है। Then उसी के साथ साथ कल 13 तारीख की अगर हम लोग बात करें वो यहाँ पे डेटा मिल जाएगा। Then अगर हम लोग बात करें 14 तारीख पे कौन कौन से कंपनी के नंबर है तो पूरा चिट्ठा यहाँ पे आप लोगों को मिल जाएगा। एंड उसी के साथ साथ BSE के उस पर्टिकुलर स्क्रिप्ट का कोड भी आप लोगों को मिल जाएगा। सो आप देख सकते हैं ये देखिए बहुत लंबी लिस्ट रहेगी दोस्तों, अभी तो शुरुआत है, ये तो कुछ भी नहीं है। मतलब अगर आप यहाँ पे नीचे नीचे जाओगे तो ये लिस्ट एक जगह पे जाके रुक जाएगी।
राइट, मैं थोड़ा और स्पीड बढ़ा लेता हूँ ताकि आप लोगों को पता चलेगा। ये देखिए, और, और नीचे आ जाऊँगा तो ये लिस्ट, अ, मतलब रुक जाएगी, बट एक टाइम के बाद ये लिस्ट बिल्कुल रुकेगी नहीं, इतना बड़ा। ये देखिए रुक गई लिस्ट, इतनी ही है क्योंकि अभी तक इतने ही कंपनीज ने अपने नंबर कब है उससे रिलेटेड अपडेट यहाँ पे दिया हुआ है। सो उसके बाद ये लिस्ट इतनी बड़ी बन जाएगी कि आप अपने स्टॉक को ढूंढ ही नहीं पाओगे। तो आप बोलोगे कि हम हमारे स्टॉक को कैसे ढूंढें, अभी एक एक का नाम अगर चेक करने जाए तो यहाँ पे मतलब कई <laughs> मतलब टाइम ही लग जाएगा, घंटे लग जाएंगे। सो आप यहाँ पे देख सकते हो कंपनी, ये जो मैंने आप लोगों को साइट बताई उसके पहले ये देखिए तीन ऑप्शन आप लोगों को मिल जाते हैं यहाँ पे। सो ये जो डेट है उसमें कुछ नहीं करने का है, यहाँ पे सिर्फ यहाँ पे सिक्योरिटी का जो नेम है यहाँ पे आपने क्या करना है, उस पर्टिकुलर कंपनी का नाम लिखना है। जैसे कि अगर मैं आपको एक एग्जांपल दे देता हूँ, कौन सा स्टॉक का नाम लिखूँ, चलो एच डी एफ सी और लाइफ, ये एक कंपनी है। तो ये देखिए मैंने नाम लिखा है तो ब-, बाय डिफॉल्ट एक ऑप्शन यहाँ पे आ गया है। सो इसको मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। So H D F C life को मैंने यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया एंड सिलेक्ट होने के बाद यहाँ पे आप लोगों ने क्या करना है, सबमिट के ऊपर क्लिक करना है। तो मैंने सबमिट के ऊपर क्लिक कर लिया। तो आप देख रहे हो यहाँ पे कंपनी का नीचे आप लोगों को यहाँ पे नाम भी देखने को मिल रहा है, सिक्योरिटी कोड भी देखने को मिल रहा है एंड रिजल्ट का डेट भी देखने को मिल रहा है। तो 21 अक्टूबर 2022 को यहाँ पे H D F C life के हम लोग को यहाँ पे क्वार्टर, अभी कौन सा क्वार्टर चल रहा है, क्वार्टर टू के नंबर देखने को यहाँ पे मिलने वाले हैं। सो इस प्रकार आप लोग यहाँ पे क्या कर सकते हो, अपने पर्टिकुलर कंपनी का यहाँ पे रिजल्ट कब है वो आप यहाँ पे आइडेंटिफाई कर सकते हो। कभी-कभी ये भी हो जाएगा दोस्तों कि आप यहाँ पे नाम टाइप करोगे एंड कोई डेटा आएगा ही नहीं। इसका अर्थ ये है कि कंपनी ने ऑफिशियली अभी तक रिजल्ट का अनाउंसमेंट नहीं किया है। चलो मैं इसका भी एक डेमो दिखाई देता हूँ तो आपका कंफ्यूजन ही दूर हो जाएगा। सो यहाँ पे मैं इन सभी, अ, इसका नाम ही हटा लेता हूँ H D F C life का। ये देखिए, सो कौन सी कंपनी का नाम ले लेते हैं, अभी तक उन्होंने I R C T C, चलो I R C T C का नाम मैंने लिख लिया। ये देखिए नाम आ गया कंपनी का, मैं इसके ऊपर क्लिक कर लेता हूँ। तो मुझे पता है अभी तक I R C T C ने ये डिक्लेयर नहीं किया। ये देखिए मैं सबमिट के ऊपर क्लिक कर लेता हूँ। देखिए कुछ भी यहाँ पे डेटा सामने नहीं है, ना तो सिक्योरिटी कोड में कुछ लिखा है, सिक्योरिटी नाम में लिखा है एंड रिजल्ट में भी लिखा है। मतलब I R C T C ने अभी तक अपने नंबर्स का डेट ऑफिशियली अनाउंसमेंट नहीं किया है। सो जब भी यहाँ पे अनाउंसमेंट होगा तो सबसे पहले यहीं पे चीज़ें अपडेट हो जाती है। सो इस प्रकार से आप इजीली अपने कंपनी के नंबर कब है उसका एक लिस्ट बनाकर यहाँ पे रख सकते हो। सो ये हो गया स्टेप नंबर वन, जहाँ पे कंपनी का लिस्ट मैंने आप लोगों को बता दिया, कैसे आइडेंटिफाई करते हैं वो बता दिया। अभी रिजल्ट को कैसे ढूंढते हैं, मतलब यहाँ पे जब पीडीएफ अपलोड होता है तो वो एक शॉर्टकट में आप लोगों को यहाँ पे बता दूंगा। बट उससे पहले जरूर कहना चाहूँगा दोस्तों, इस वीडियो को जरूर लाइक कर देना, आपके लाइक के कारण मेरा मोटिवेशन बढ़ जाता है। एंड उसी के साथ साथ अगर आपने अभी तक डीमैट अकाउंट को ओपन भी नहीं किया है तो लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। 25 वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया है, ये प्रॉपरली कमेंट सेक्शन में बता देना, तो हफ्ते भर के अंदर अंदर ये सारे लेक्चर्स आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो का सेकंड पार्ट को यहाँ पे कवर कर लेते हैं।
सो दोस्तों पार्ट टू को कवर करने के लिए वापस हम लोग आ चुके हैं किस पे, गूगल के ऊपर। यस, ये आप देख सकते हैं मैंने गूगल ही ओपन किया है। वो स्क्रीन बहुत छोटा रहता है, इतना ही रिकॉर्ड हो जाता है, तो इसलिए इसके ऊपर आप लोगों को गूगल का नाम देखने को यहाँ पे मिल सकता था। ठीक है, सो यहाँ पे अभी हम लोग को क्या करना है कि किसी कंपनी के नंबर आ जाते हैं तो हमें कैसे पता चलेगा, अम, मतलब यहाँ पे अभी, अ, आज के दिन की बात करें या फिर मतलब अभी लेटेस्ट की अगर हम लोग बात करें कौन से नंबर यहाँ पे आए थे, जैसे कि अगर मैं बात करूँ, अ, विप्रो के नंबर यहाँ पे आए थे। ठीक है, तो आप लोगों ने क्या करना है, वापस बीएसई के ऑफिशियल वेबसाइट पे ऊपर यहाँ पे जाना है। सो बीएसई सिर्फ अगर आप टाइप करोगे एंड पहला वाला चीज़ ओपन करोगे तो आप देखिए ऐसा डायरेक्टली आप यहाँ पे बीएसई साइट के ऊपर यहाँ पे पहुंच जाओगे, राइट। सिर्फ बीएसई करके लिखना है, बीएसई, तो आप लोग यहाँ पे मिल जाएगा। एंड ये देखिए इस पे आप लोगों को यहाँ पे क्या करना है, शेयर का नाम लिखना है जिसका भी नंबर है करके। जैसे कि अगर मैंने बात की यहाँ पे विप्रो, विप्रो का जैसे मैंने नाम लिया, ये देखिए यहाँ पे आ गया। चलो मैं इसके ऊपर क्लिक कर लेता हूँ, तो ये देखिए विप्रो से रिलेटेड डेटा यहाँ पे ओपन हो रहा है करके, थोड़ा टाइम लगेगा, चलो ठीक है ओपन हो गया करके। सो दोस्तों जितने भी लेटेस्ट डेटा रहेगा ना, ये देखिए विप्रो के साइड में ही आप लोगों को यहाँ पे एक ऑरेंज कलर के इसमें यहाँ पे कुछ लिखा हुआ देखने को मिल रहा है, सात, सेवन मतलब क्या है कि सात नए अपडेट्स हाल ही के कुछ ही दिनों में विप्रो ने यहाँ पे अपडेट किया। अगर आप इसके ऊपर भी क्लिक करोगे ना तो आपको लेटेस्ट जितना भी डेटा है विप्रो से रिलेटेड, ये देखिए फाइल्स आपको मिल जाएंगे, राइट। सो ये देखिए बारह तारीख का भी डेटा यहाँ पे कंपनी ने यहाँ पे प्रोवाइड किया है, ग्यारह तारीख का भी है, दस तारीख का भी है। तो ऐसे लेटेस्ट डेटा यहाँ पे कंपनी ने बताया है। आप इसके ऊपर भी, अभी आप कंपनी के रिजल्ट आए ना, तो ये बारह तारीख के ऊपर भी क्लिक करके डेटा को ओपन कर सकते हो। या फिर अगर आप चाहो तो क्या करना है, विप्रो के ऊपर नाम के ऊपर क्लिक किया, नीचे नीचे स्क्रॉल करना है आपको, स्क्रॉल डाउन डाउन जितना आप करोगे यहाँ पे तो आप देख सकते हैं, देखिए अनाउंसमेंट के ऊपर हम लोग आ गए। तो अनाउंसमेंट में क्या करना है, यहाँ पे एक ब्लू कलर का एरो मिलेगा, इसके ऊपर आप लोगों ने क्लिक करना है। तो चलिए मैं क्लिक कर लेता हूँ। जैसे यहाँ पे मैंने क्लिक कर लिया, सो यहाँ पे थोड़ा टाइम लगेगा, वापस विप्रो का ही डेटा ये देखिए ओपन हो गया। तो आपको थोड़ा नीचे यहाँ पे जाना है और जैसे आप यहाँ पे नीचे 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 यहाँ पे जाओगे तो आपको बहुत सारे पीडीएफ मिलेंगे। ये देखिए बहुत सारे पीडीएफ मिलेंगे, राइट। तो ये यहाँ पे बहुत सारे लोगों का कन्फ्यूजन होता है, जैसे कि यहाँ पे बारह तारीख लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं यहाँ पे बारह तारीख लिखा हुआ है, या फिर यहाँ पे भी बारह तारीख, तो हमें पता कैसे चलेगा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है रिजल्ट करके, साफ साफ लिखा हुआ है। उसी के साइड में आपको पीडीएफ मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक कर लेना एंड डाउनलोड कर लेना। जैसे कि चलो मैं क्लिक कर लेता हूँ एंड डाउनलोड कर लेता हूँ। जैसे यहाँ पे मैंने डाउनलोड के ऊपर क्लिक कर लिया, आप देख सकते हैं यहाँ पे विप्रो के नंबर्स ओपन हो रहे हैं, थोड़ा टाइम लगेगा यहाँ पे, ये देखो नंबर्स ओपन हो गए। तो इस प्रकार से आप ये चीज़ें करोगे तो आप इन नंबर्स को ओपन करके यहाँ पे रीड फिर कर सकते हो। सो दोस्तों ये तो एक इजी एग्जांपल था क्योंकि यहाँ पे सिर्फ दो ही पीडीएफ थे। तो चलिए यहाँ पे मैं एक और दूसरे कंपनी को यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ और आपको दिखाता हूँ, और उस कंपनी का नाम है एच सी एल टेक। चलो यहाँ पे मैं क्लिक कर लेता हूँ एच सी एल एंड उसके बाद tech, T E C H, fine. तो यहाँ पे आ जाएगा, ये देखिए एच सी एल टेक्नोलॉजी मैंने क्लिक कर लिया।
जैसे क्लिक कर लिया तो यहाँ पे डेटा ओपन हो जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये देखिए यहाँ पे देखिए लेटेस्ट इसमें बारह नए अपडेट्स यहाँ पे आए हैं, बारह, राइट। इसमें आप लोगों को कंपनी के नंबर भी देखने को मिलेंगे। इससे अच्छा हम लोग एक काम कर रहे थे, फटाफट फटाफट नीचे यहाँ पे चले जाते स्क्रॉल डाउन करते करते अनाउंसमेंट में। एंड अनाउंसमेंट में ये देखिए यहाँ पे आप देख सकते हो, अभी यहाँ पे वो चीज़ काम में आएगी, बारह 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 देख रहे हो यहाँ पे बारह अक्टूबर बारह अक्टूबर, अभी पता कैसे चलेगा? तो ये देखिए इस एरो के ऊपर आप लोगों ने ब्लू एरो के ऊपर क्लिक करना है और जैसे यहाँ पे मैं क्लिक कर लेता हूँ तो आप यहाँ पे देख सकते हैं थोड़ा टाइम लगेगा ओपन होने के लिए, वापस हमें नीचे जाना है और ये देखिए पूरा पीडीएफ का अभी यहाँ पे भंडार रहेगा। यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लगेगा। ये देखिए अभी हर इसमें बारह तारीख यहाँ पे लिखी हुई है, हर इसमें बारह तारीख, तो हमें कैसे पता चलेगा? आप देख रहे हो यहाँ पे हर एक इसमें यहाँ पे बारह तारीख लिखी हुई है, देन उसके बाद यहाँ पे भी लिखी हुई है, हर जगह पे लिखा हुआ है। सो हमें पता ही नहीं चलता है ना, तो थोड़ा नीचे नीचे आने का आपको रिजल्ट मिले। ये देखिए लिखा हुआ मिला कि नहीं, यहाँ पे रिजल्ट लिखा हुआ है। आप चाहो तो इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो, या फिर अगर आप चाहो तो ये देखिए यहाँ पे रिजल्ट लिखा हुआ है, इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो। तो इस प्रकार से डाउनलोड करके आप इन रिजल्ट को यहाँ पे स्टडी कर सकते हो। सो बहुत ही बेसिक चीज़ है, नो डाउट अगर किसी कोई सिखाएगा ही नहीं तो आपको कैसे पता चलेगा। तो आसान भाषा में ये सारी चीज़ें मैंने आप लोगों को एक्सप्लेन करके यहाँ पे दे दी है। तो वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक एंड शेयर यहाँ पे कर देना। एंड उसी के साथ साथ एक और दूसरा चैनल है जो कि बहुत सारे लोगों को पता भी है, SMKC करके। अगर आपको रेगुलर अपडेट चाहिए तो इस चैनल को भी फॉलो कर सकते हो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस चैनल की भी यहाँ पे दे दी है। सो वीडियो अच्छा लगे तो जरूर लाइक एंड शेयर यहाँ पे कर देना एंड सब्सक्राइब करके भी रख लेना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।